जो भी इच्छुक महिला UP BC सखी में आवेदन करना चाहती हैं, उनको बता दें कि जो है UP BC सखी की डेट जो है वो 17 अगस्त हो गई है आवेदन करने की। ये पहले 31 जुलाई थी तो 31 जुलाई से बढ़ाकर 17 अगस्त कर दी गई है। तो जो भी महिला इच्छुक हैं वो इसमें जो है अभी आवेदन कर सकती हैं। इसके बाद इसमें जो ट्रेनिंग है और रिजल्ट वगैरह है उसके बारे में आगे आपको जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और बने रहिए हमारे इस चैनल पर। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि bc sakhi से रिलेटेड सारी वीडियो आपको यहीं पर मिलने वाली हैं। और यहाँ पर हमने जो है बहुत सारी वीडियो भी पहले से अपलोड कर रखी हैं, आप उनको देखकर जो है इस सेवा का लाभ उठा सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि bc sakhi की जो ट्रेनिंग है वो आपकी Offline होगी या ऑनलाइन होगी, और किस तरह से आपको जो है यहाँ पर ट्रेनिंग देनी है, किस तरह से आपका इंटरव्यू होगा और रिजल्ट आए किस तरह से आपका जो है bc sakhi में चयन होगा। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है अपना एक मोबाइल ऐप है जो bc sakhi का, उस पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर देना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसे ही जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है, जब रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो है पूरी हो जाएगी तो उसके बाद आपको जो है आपके ऐप पर ही एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, ऐप पर ही एक लिस्ट आ जाएगी जिसमें अगर आपका नाम है तो आप जो है ट्रेनिंग के लिए पात्र हो जाएंगी। और इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपना ऐप जो भी इसका लेटेस्ट वर्जन आता है तुरंत ही इसे अपडेट करते रहना है, जिससे कि आगे कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो वो ऐप पर अपडेट होती रहेगी। तो इसके लिए आपको ऐप को अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। और ट्रेनिंग के बारे में हम आपको कुछ इसमें आपको कुछ क्लिप्स वगैरह दिखा देते हैं कि किस तरह से आपको जो है ट्रेनिंग होगी और किस तरह से आपको जो है ट्रेनिंग देनी है। यहाँ पर हमें कुछ जो हैं स्टेट्स वगैरह में इसकी ट्रेनिंग चालू है तो उसका वीडियो हम आपको यहाँ पर दिखा देते हैं। इसी तरह से आपका भी जो है वो ट्रेनिंग होगा और आप जो है bc sakhi के लिए एक पात्र हो जाएंगी। तो bc sakhi में आपको वर्क क्या-क्या करना है वो भी आपको यहाँ पर हम बता देते हैं कि bc sakhi में आपको क्या करना होगा। bc sakhi में आपको एक तो पैसे की निकासी और जमा करना होगा, उसके अलावा आप जो है जनधन सेवाओं का जो है वो लाभ दे सकते हैं और उसके अलावा लोगों को जो है लोन मुहैया करा सकते हैं, यानी कि जो स्वयं सहायता समूह ग्रुप होते हैं उनके लिए आप लोन दिलवा सकते हैं, लोन की रिकवरी भी करवा सकते हैं और जो है स्वयं सहायता समूह के लिए और भी सेवाएं जो हैं वो प्रदान कर सकते हैं। आगे इसमें आपको जो है आधार का भी काम मिल सकता है और बैंकिंग का भी काम मिल सकता है। तो इसके लिए आपको जो है इसकी तैयारी करके रखना है, एग्ज़ाम की तैयारी करके रखना है, जिससे कि आप जो है एग्ज़ाम में पास हो सकें और इंटरव्यू में भी पास हो सकें और एक सफल bc sakhi बन सकें। तो इसके लिए आपको तैयारी पूरी रखनी है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।